अम्शेंटे, अव्यक्तमुर्ली, 13 फेबरुरी 1991 दिड़ निश्चे रखना, रखा की जाना ही है, तो पहुच गये न, जाय या न जाये, ये सोचने वाले रहे गए, अभी तो यह कुछ भी नहीं है, अभी तो होना है, अभी प्रकृती ने, फुल फोर्स की हलचल शुरू नहीं की है, करती है, लेकिन फिर आप लोगों को देख कर, थोड़ा थंड़ा, थंडी हो जाती है, वह भी डर जाती है कि मेरे मालिक तयार नहीं है, किस की दासी बने, निर्भे होना, दरने वाले तो नहीं होना, लोग डरते हैं मरने से, और आप तो, और आप तो, है ही मरे हुए, पुरानी दुनिया से मरे हुए होना, नई दुनिया में जीते हो, पुरानी दुनिया से मरे हुए हो, तो मरे हुए को मरने से क्या डर लगीगा, और ट्रस्ट ही होना, अगर कोई भी मेरा पन होगा, तो, कोई भी मेरा पन होगा तो मर नहीं पाएंगे अगर कोई भी मेरा पन होगा तो अपनी तरफ खीचेगा कोई भी मेरा पन होगा तो attachment होगा पूरा मरे नहीं है मेरा पन होगा तो मेरा बाबा नहीं हो सकता अगर कोई भी मेरा पन होगा तो दुखी होंगे कोई भी मेरा पन होगा तो निमित नहीं बन सकते कोई भी मेरा पन होगा तो योग नहीं लगीगा कोई भी मेरा पन होगा तो साथ सिजिश्टा नहीं होगा कोई भी मेरा पन होगा तो माया, बिल्ली क्या माया बिल्ली खा जाएंगे म्याओ म्याओ करेगी मैं आउ मैं आउ आप तो हो ही ट्रस्टी शरीर भी मेरा नहीं लोगों को मरने का फिकर होता है या चीजों का या परिवार का फिकर होता है आप तो हो ही ट्रस्टी नियारे होना कि थोड़ा थोड़ा लगावे बोड़ी कॉंशिसनेस है तो थोड़ा थोड़ा लगावे इसलिए तपस्या अर्थात ज्वाला सुरूप निर्भै अच्छा गुर्ली है 13 फरवरी 1991 दिड़ निश्य रखा कि जाना ही है तो पहुच गए जाए न जाए यह सोचने वाले रह गए बाबा डबल विदेशियों से बात कर रहे हैं यहां पर और कह रहे हैं कि जड़ निश्य रखा इसलिए कि जाना है इसलिए पहुचे जाए न जाए यह सोचने वाले रह गए जाएं या ना जाएं करें की ना करें To be or not to be अभी तो यह कुछ भी नहीं है अभी तो होना है क्या अभी प्रकृती ने फुल फोस की हर्चत शुरू नहीं की है करती है फिर आप लोगों को देखकर थोड़ी संडी हो जाती है वह भी ढर जाती है की मेरे मालिक तयार नहीं है प्रकृती को किसकी चिंता है मालिकों की किसकी दासी बने है कैसी रुभानी चिंता है प्रकृती को निर्वे हो ना डरने वाले तो नहीं हो ना लोग डरते हैं मरने से और आप तो अर्विन भाई आप तो आप तो हो ही मरे हुए आप तो है ही मरे हुए पुरानी दुनिया से मरे हुए हो नई दुनिया में जीते हो पुरानी दुनिया से मरे हुए हो तो मरे हुए को मरने से क्या डर लगेगा मरो है योगी मरो गीत है और ट्रस्टी हो ना अगर कोई भी मेरा पन होगा तो माया बिली मियाओ मियाओ करेगे मैं आओ मैं आओ आप तो होगी ट्रस्टी शरीर भी मेरा नहीं लोगों को मरने का फिकर होता है या चीजों का या परिवार का फिकर होता है आप तो होगी बेफिकर आप तो होगी निर्भे आप तो होगी निश्चिंद आप तो होगी ट्रस्टी आप तो होगी मरे हुए नियारे होना कि थोड़ा थोड़ा लगाओ है बोड़ी कॉंशिसनेस है तो थोड़ा थोड़ा लगावे इसलिए तपस्य अरथात जौला स्वरूप तपस्य अरथात निर्भे अच्छा लगाओ अरथात अटाच्मेंट कौन कौन सी अटाच्मेंट है ब्रामनों को अभी अभी हम सोच रहे थे अटाच्मेंट के बारे में A, B, C, D of Attachment A Appreciation प्रशंशा प्रशंशा सुनने से बहुत खुशी होती है अच्छा लगता है अंदर यंदर दिल गाडन गाडन हो जाता है प्रशंशा और प्रशंशा नह हुई तो प्रशंशा नह हुई तो forest forest हो जाता है और प्रशंशा हुई तो garden garden हो जाता है दिल प्रशंशा तुती प्रेज उस प्रेज में attachment उस प्रेज में लगाओ अगर न हुई तो दुख अगर न हुई तो आघात रिधे में अगर न हुई तो निराशा अपेक्षा भंग अगर न हुई तो उदास रिधे विदिर्न खिन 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 तन्हा तन्हा बहने भाई सेवा करने से पहले बाबा के कमरे में बैठते बाबा आप जो सेवा कराओ जो आज मुझ से बुलवाओ बुला लो सेवा करने गए सेवा में बहुत ज़्यदा सफलता प्राप्त हुई उसके बाद में मैंने किया बहुत अच्छा किया अच्छा बोला अच्छा किया बाबा थोड़ा भुल गया निमित मात्र मैं निमित हूँ तो अगर प्रशंसा से अती सुख मिल रहा है तो ग्लानी से निंदा से अपमान से क्या होगा उतना ही अधिक दुख मिलेगा इसके लिए योगी अर्थात स्तुती निंदा जय पराजय और सब में समान तो A for 42 है 42 टाइपस अप अटेच्मेंट A for Animals लगाओ किस से? अनिमल से कई सारे बीकेज है जिसको किस से लगावे डॉग कैट काउ बर्ट्स बहुत पाद्मा करते हैं मनुश्य से जज़ा गुमाने लेके जाते हैं गाड़ी में कुमाते हैं हमने एक सेंटर पर देखा टीन बिल लिया थी दो नहीं तीन बहुत प्यार पहरी थी तीनों भी सब की सब बहुत प्यार करते थी तो लगाओ बी बी फॉर भक्ती ग्यान में आगए परंतू सेंटर गए मुरली सुनी परंतू बीच रास्ते में हनवान जी का मंदिर तो आता है उसमें क्या थोड़ा से हाथ तो जोड़ना ही पड़ेगा उसमें थोड़ा से फूद थोड़ी सी अगरवत्ती दिया कुछ तो लगा नहीं है पुरानी भक्ती है पुराना सम्मान है पुरानी दोस्ती भी है हनुवान जी से गनेश जी से माताए करती है ये तक देखा है हमने भाई थोड़ा कम करते है अच्छा अच्छा वक्ती अभी भी चाल हुए हौन हनुवान मंदीर के पहले हम तो ग्यान में आ गए अर्था अगर ग्यान में आने के बाद भी भक्ती चालू है इसका मतलब ग्यान को अभी पूरा समझाई नहीं है भक्ती के सुक्ष में संस्कार अब भी है वो भक्ती नहीं तो शिवावा की भक्ती चालू है कुछ न कुछ तो मांग रहे है सफलता साथियों का सहयोग जमीन सेवा केंद्र कोई वी आई पी कुछ न कुछ कर्मभोग सुली से काटा हो जाए कुछ न कुछ तो मांग रहे है ये भी भक्ती का अंच है इसका मतलब भक्ती पूरी गई नहीं है तो वी फॉर भक्ती सी सी फॉर अटैच्मेंट हम अटैच्मेंट की बात करें अटैच्मेंट हम अटैच्मेंट लगाओ लगाओ आसकती मोह वो रिलेशन्शिप है आर कलेक्शन और सेवा उसे सी कमपनी वो परस्नस में आ जाएगा सब कमपनी भी ले राद दिया जा सकता है कमफर्ट में भी कहली कमफर्ट नहीं कमफर्ट अन कमफर्ट जोन हर आत्मा को अपना कमफर्ट जोन परी रहे उस कमफर्ट जोन के बाहर जाने से बेचे नहीं होती है अपनी एक दिनचरिया फिक्स करके रखे उसमें अगर सेवा के लिए या किसी कर्तव्य के लिए बाहर निकलना पड़े तो अत्ती बेचे नहीं होती है वो भी एक आ सकती है अपने कमफर्ट जोन से कमफर्ट से कमफर्ट हम दूसरी जगा लेंगे कमफर्ट जोन कमफर्ट अर्थाथ फैसिलिटीज हो जाता है एक्स फैसिलिटीज अर्थाथ सादन तो सीफ़र कमफर्ट उसमें भी लगा हो गया है क्योंकि बहुत समय से कमफर्ट जोन में रहने की आदत है तो वो जो कमफर्ट जोन है उससे बाहर में निकलना चाहते एक शेत्र है सुविधा का तो सुविधा के शेत्र से सुविधा के शेत्र में ही लगा हो है तो क्या तो सी डी फोर जी तो ये भी दिया जा सकता है डॉक्टरों में ही लगा हो कुछ है नहीं बस चक्करी लगाते रहते है डॉक्टर शॉपिंग कहते है उसे नया डॉक्टर दिखा कि बस अटैक जपते तो एक तो डॉक्टर डी फोर लगाओ इच्छाओ उसे अटैच्मेंट की अबिसीडि है ये अटैच्मेंट की अबिसीडि है Dress D4 Dress Dress से ही attachment अलग-अलग dresses यहां वाले तो नहीं परंतु जो बाहर रहते हैं अलग-अलग color के dresses यहां वालो की चर्चा हम कर चुके हैं इसके लिए नहीं कर रहे हैं कई क्लासों में पिछले दो-तिन क्लास में हो चुकी है वाइट में भी लगाओ तो D D के बाद में E E for eatables Eatable अर्थात food food अर्थात अन अना अर्थात भोजन उसमें लगाओ वही particular food चाहिए बहुत टेस्ट अगर नहीं मिला तो वेचे में food से आ सकती food से लगाओ नीन नहीं आती है अगर मन पसंद भोजन नहीं मिला तो भूख खदम उदासी भोजन देखते ही निराशा एक अग्याद सी निराशा इन्वाइर्मेंट किसी और इस मिलेंगे हम इसे दो है एक तोई टेवल दूसरा इमोशन एक पर्टिकुलर इमोशन में हिस्तित होने की इच्छा वो एमोशन बहुत दुप देता है परंतु वो छुटता नहीं है सुक मिलता है उसे परंतु सुक वैसा ही है उस घोड़े की तरह जोकी पत्तो को चबाता है जाड़ के जिसमें काटे है और वो काटे उसे चुपते है काटे चुप रहे है परंतु पत्ते काना नहीं छोड़ता उस कुत्ते की तरह जो की हड़ी को पकड़ा हुआ है चबा रहा है उसमें हैं कुछ भी नहीं खुन निकल रहा है वो उसका अपना खुन है परंतु उसको लग रहा है हड़ी से आ रहा है उसी को खाकर खुश हो रहा है Emotions एक Emotions जिस Emotion ने जिस Feeling ने जिस जज़बाद ने दुख दिया है बेचे नहीं उत्पन लगी सारे दिन भर सारा दिन वेस्ट हुआ था सुबह आने के बाद परंटु अगले दिन फिर वही फिर वही वो खीचता है Emotion तो E for Eatable Eatables Eatables और Emotions F F for Facility Facility और Instrument ऐसे दो शब्दों का प्रयोग हिंदी की मुरली के अनुवाद में आता है साधन के लिए अनुवादित शब्द है Facility और निमित्त के लिए शब्द है Instrument वैसे अंग्रेजी भाषा में Instrument ये निमित्त के लिए यूज किया जाता है Facility जो शब्द है साधन Instrument के लिए यूज किया जाता है परंतु हमारे English Translation में जब भी साधन को Translate किया जाता है तो Facility होता है निमित्त भाव को Translate किया जाता है तो Instrument होता है Fashion Fashion और लगाओ की बाद कर रहे है Familiarity से लगाओ कैसे लगाओ आसकती वो Familiarity जो है वो Near about same शब्द है Attachment के तो उसके ही टाइप में वो नहीं आएगा ये सारी एक रिदी से Categories जो है वो अलग-अलग Categories होनी चाहिए आसकती Desire Proximity, Closeness Intimacy ये सब ये सब उसी के प्रगार है तो Fashion उसमें भी आएंगे उसके लिए दूसरा शब्द रखा है E, F Emotions हो गया फिर है G G अर्था गेम्स कौन से गेम से अटाच्मेंट है ब्रामनों को Cricket देखनी चाहिए नहीं देखनी चाहिए Cricket क्यों भारत पाकिस्तान नहीं क्यों और उसके उपर चर्चा Table Talks कौन जीता किसने कितने run बना है कुछ भी नहीं करना है दूरूब समझ में नहीं आता है बहुत अच्छा बर्दान है आपके लिए फिर Excitement है उसमें आवेश है आवेख है और उससे हमें क्या मिल रहा है फिर भी चाहिए की टपरियों पर भी ब्रामन खड़े हुए दिखते है कौन जीद जाए क्यूँ ये भी एक लगाव है N for nation आएगा आगे N for nation हमारा करतव्य विश्वका है किसी एक भारत के निवासी नहीं है भारत के नहीं है बाबा ने भी कहा है बाबा भारत में आता होगा परन्तु उसके भारत की परिभाशा कुछ और है केवल जोग्रोफिकल डेफिनेशन भारत नहीं हो सकता है तो परन्तु केवल एक देश से प्रेम और इसको हमने पैट्रियोटिजम कहा देश पर इस परस्ती राश्ट्र भक्ति कहा परन्तु इस राश्ट्र भक्ति ही गलत दिशा में जाने के वज़े से इतने सारे युद्ध हुए है संसार में हर एक देश समझता है, हमारा ही देश सबसे उचा है, यह भी एक अटेश्मेंट है, इस अटेश्मेंट से भी बाहर, तो कहां थे हम, जी, क्रिकेट, फुटबाल, मॉबाइल गेम्स, उसमें भी वाइलन्स है, हिंसा है, मॉबाइल गेम्स में, वो इधर से मार रहा है, इधर से मार रहा है, इसको काट रहा है, हिंसा है उसमें, और वो भी जो गेम्स है दूसरे, उसमें हराने की भाबना है, दूसरों को हराने की इच्छा एक तो व्यक्ति वैसे युद्ध करता है युद्ध हमेशा करता आया है द्वापर से काली रूप बदला है उसका भावना उसके बीच में कौन सी है? हराने की दूसरों को हराना ये भाव है उसी का रूपांतरम ये है हाँ वो एक healthy feelings या भावना से किया जाए sportsmanship के attitude से तो अलग बात है परंदू देखा गया है बहुत सारी studies हुई है विदेश में जबकि football matches हुई है और cricket matches हुई है उन उन देशों में violence का जो rate है वो उस समय बढ़ा हुआ है पूरे साल भर में ये दस दिन में जितनी हत्याय जितनी जगड़े हुए है उस period में वो थोड़ा ज़ादा है ये नहीं कि केवल हमारा देश हारा इसके लिए जगड़े नहीं rate, overall rate of violence during the period of matches ज़ादा है क्योंकि उसमें खराने की भावना है और भगवान बात कर रहा है काम महाशत्रू सबसे बड़ी हिंसा की सबसे बड़ी हिंसा ये है अगर खेलों में भी जहां दूसरों को हराने का भाव बहुत प्रकाड हो जाता है वहाँ पर भी हिंसा है चिस्चित में हिंसा का भाव है वो काम को कैसे जीट सकता है जैन धर्म में 24 तिर्थंकर है पहले तिर्थंकर से लेके तो 23 तिर्थंकर तक किसी ने काम को महावरत में नहीं गिना है केवल चारी वरत है जब महावीर आया वर्दमान महावीर उसमें पाच्वा वरत एड़ किया वो है काम, काम विकार क्या उसके पहले जो 23 आयते उनको यह नहीं समझा कि ब्रह्मचर्य को आड़ करना है परन्तु उन्होंने अहिंसा में ही ब्रह्मचर्य को इंक्लूट कर दिया था परन्तु महावीर के समय तक आते आते लोग इतने इतनी उनकी बुद्धी सुक्ष में नहीं है कि वो काम को भी हिंसा समझे इसके लिए काम महाशत्रू है ब्रह्मचर्य पाच्वा महावरत महावीर ने आड़ किया उसके पहले रिशब देर से लेके पारशनाग तक 23 तिर्धंकर तक किसी ने नहीं सोचा था तब तक इतने सारे साल बीद गए और तब तक केवल चारी महावरत थे जैन धर्म के पाच महावरतों में पाच्वा जो महावरत है ब्रह्मचर्य वो अकाम अचोर्य, अस्थेय, अहिंसा ये तो सारे थे पर भ्रह्मचर्य अकाम महावरत ने एड़ किया है तो देखो कोई बैठा है और क्रिकट मैच देख रहा है क्या वो याद की अवस्था में है पहला, क्या वो आत्मा अभिमानी स्थिती में है क्या वो श्रीमत पर है क्या वो समय को सफल कर रहा है उसकी अवस्था कैसी है आवेश, आवेग, एकसाइटमेंट पैशन उस अवस्था में ही शरीर छूट जाए तो किसकी याद में शरीर छूटा किसकी याद में शरीर छूटा खाना खाते समय सबसे famous table talk है ये cricket की, कौन जी था किसने कितने run बनाए तुमें क्या करना है फिर उसमें opinions, फिर उसमें चर्चा, उसमें विस्ता, उसमें बादचित मनन, संड़े की मुडली प्रभाव, मनन, वर्नन, वातावरन प्रभावी थोग है न और जो दिन भर देखा वो राज में भी दिखेगा अपने लवकिक घर से ही आ सकती मदुबन में आ गए, सेंटर पर आ गए परन्तु घर की आ सकती खिचती है घर की दाल रोटी आज भी याद आती है कब जाऊं और एक बार मा के हाथ का खाऊं यहां भगवान मा किरा रहा है फिर भी वो खिचता है उदर से चटनी मंगाएंगे अच्छार चटनी कोई जा रहा है क्या एच आए आए फॉर एन से आएगा नेशन आए फॉर इंफॉर्मिशन इंफॉर्मिशन से भी लगाओ और हमारे पास यह दिए इंफॉर्मिशन है और दूसरे को पास नहीं है तो कितने मुर्ख है कितने बुद्धु है कितने पिछड़ी हो रहता प्री हिस्टॉरिक आए जे जे फॉर्ट जोक्ष जोक्षी भेजते रहते हैं जोक्षी पढ़ते रहते हैं भेजने में इतना खुशी होती है भेजते रहो दिन भर उसे में टाइम जा रहा है उस जोक्ष में विकार दिया सकते हैं संसार में विकारों की प्रवेश्टा सर्वव्यापी है जोक्ष अच्छूते नहीं है के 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 लिए हैं किर्थी किर्थी अर्थात फेम यश्वी नहीं कहेंगे इसे प्रसिद्धी ख्याती एक तो कहा था ए से अप्रिसियेशन अर्थात प्रशन सा के से किर्थी अर्थात फेम विवेकानन्द नहीं कहा है डिजायर फॉर फेम is the worst of all the desires अध्यात्म के मार्ग में प्रसिद्धी की कामना जब हो जाती है साधक को उसका पतन निश्चित है उन्होंने लिखा है जितनी मेरी तुती हुई है ख्याती हुई है शायद अगर किसी और की होती तो पागल हो गया होता पचाने की ताकत भी चाहिए अगर हो गई तो जहां जाता हूँ वहाँ हल चल हो जाती है एक जगह लिखा है देखाल में साइकलोनिक मंग रहिंदू मंग एक हिंदू सन्यासी तुफानी परंतु प्रसिद्धी अगर प्रसिद्धी का ही नशा हो जाए ख्याती का ही नशा हो जाए तो वो पतन है योगी का योगी को माया कहा से आएगी यहां से आएगी विकारों को तो जीता काम छूट गया इसके लिए तो इतना तेज और ओज आ गया है वो तो फरसिद्ध है सैयम आ गया काम छूट गया क्रोध लोग मोह छूटा अहंकार भी लगबख छूटा ही है परन्तु अजानक से प्रसिद्धी और उस प्रसिद्धी में खो जाता है व्यक्ति उस प्रसिद्धी उसको निगल लेती है प्रसिद्धी का चस्का और वो उसे भी नहीं पता चलता है वो पता तब चलता है जब पूरा गिर जाता है मेंचे अध्यात्मिक उन्नती जो है ये बहुत आंतरिक और सुक्ष मक्रिया है बहार से किसी को लग रहा है कि ये बहुत उचा उठ रहा है, अध्यात्मों में, ऐसा नहीं है, शायद जब प्रसिद्धन नहीं था, तब बहुत उचा था, अब शायद नीच गया है, इसके लिए माप दंड जो है, वो उपर से जो दिख रहा है, वो कुछ भी नहीं है, सब क के के बाट, एल, एल फॉर, एल अटेच्मेंट, आसकती, लगाओ, एल फॉर, लग्जरी, कमफर्ट में आ गया, क्या, लुकिंग, लुकिंग, लुकिक, फॉम में आ गया, लेबल, डी में एक चीज़ आ रही थी, जो हम भूल कहते हैं, डी अर्था, डिग्रीज, एक तुरी कह दिया, डी में डिग्रीज, उस डिग्रीज की ही अटेच्मेंट, हैं, ठीक है, पर अटेच्मेंट ना हो, दादी प्रकाश्मणी का उधारन है, सबसे बड़ा, बाबा के पास आये दादी, वो लेकर, की डॉक्टरेट की डिग्री मिली है, वो टैन कर, तो बाबा ने क्या कहा था, क्या ब्रह्मा कुमारी से भी बड़ी कोई डिग्री है, ब्रह्मा कुमारी बन जाना इस संसार की सबसे बड़ी डिग्री है, अशुक भाई, बरबर है ना, हाँ, आए, कहा थे, एल, एल फॉर, अटेच्मेंट, अटेच्मेंट, हम चर्चा कर रहे हैं अटेच्मेंट की, वो साधन में आ लिया, ये सारी लाइकिंग की लिस्ट है, लाइफ, वो निज़ में आ गया, हाँ, लल, लन तो अच्छी चीज़ है, लन करना चहिए हाँ, वो तो ग्यापक हो गया बहुत थोड़ा specific law kick home में आ गया liberty freedom literature literature तो पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए बहुत ज़दा हाँ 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 open yes चलो literature कहा जा सकता है पर उसमें brahma kumar literature भी है फिर वो तो पढ़ना है और भार का नहीं lecture lecture नहीं सुनना चाहिए किसी किसी का सुनना चाहिए किसी किसी का नहीं luxury comforts में आ गया looks किसका looks अपना ही L तक हो गया न नहीं कहां तक हो गया के तक हो गया के तक हो गया आगे कल का लगाओ है और जिस पे काम करने की आवश्च रखता है अभी तक जितने हमने गिना है अगर इसमें से किसमें है फिर से एक बार revise करते फिर class को पूरा करते आगे बचे हुए कल A for appreciation A for animals यहां तो मुझे नहीं लगता है किसी को एनिमल से लगा हुए पर देखते हैं हम कुटे को लेके जाते हैं गुमाने बहुत उसके पीछे पीछे उसके पीछे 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 बहार वाले थोड़ा ज़्यादा करते हैं यह परंटु जो जिन्होंने ग्यान अभी अभी थोड़ा थोड़ा समझा है उनके भी पहले से जो है उसको छोड़ते थोड़ी नहीं B for भक्ती कहीं भक्ती से तो आटचमें नहीं कहीं भक्ती का सुक्ष में संस्कार तो नहीं C for comfort zone जब कर्टव्य पुकारे तो सब कुछ छोड़ना है सब कुछ कर्टव्य से बड़ा और कुछ नहीं है comfort सब कुछ जीवन में कर्टव्य के आगे बाकी ग्यान योग सब सब एक तरफ जब कर्टव्य की पुकार आ जाए call of duty उससे उपर कुछ भी नहीं है क्लास को भी छोड़ दो सब छोड़ दो सब तो C for comfort एक अपना comfort zone हमने जो निर्मान किया है उससे कभी-कभी बाहर भी आना पड़ेगा चाहे सेवार्थ कर्टव यक्यर्थ किसी के कल्यान अर्थ आना है C A, B, C, D D for degrees degrees से भी attachment ना हो कई लोग फोन आता है तो अपने degrees से ही चलू करते है मैं कौन बोल रहा हूं पहले तो प्रोफेसर बोल रहा हूं वो ये बात हमेशा बोलते है हमारे पास एक डॉक्टर थे वो जब ही भी एक patient के पास जाते थे सबसे पहले अपना पैर जो है उसके bed के उपर रखते थे उनके साथ हम गूमते थे round लेते थे तो अपना पैर तो सबसे पहले bed मतलब जदी के नीचे और फिर उसको पहले बताते है मैं कौन हूं और मेरी क्या कि डिग्री है और अब बताओ क्या थक्ते और अब बताओ कैसे है चलो उसको तो आजाए पर यहाँ अहंकार की भी का भी पोशन हो रहा है वो कह अगर प्रामन भी अपने अहंकार का किसी ना किसी सुक्ष मरिती से पोशन करता है नाम उसको सेवा का समाचार दे दे सिर सेवा का समाचार कहा कहा गए कहा कहा जाने वाले है बस इसी का समाचार ये भी सुक्ष महंकार है मैं यहा गया, मैंने यह किया मैंने यह किया मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया इसका वरनन और विस्तार से वर एक स्पीकर था वो जब ही भी जाता था उसके दो तीन चेले को या जो को वो सभा में बैठ जाते थे और फिर पूछते थे हाथ खड़ा करके आपने क्या क्या किया है आप कहां कहां गया है उसी के अपने ताकि ऐसा पता ही ने चले कि मैं खुद बता रहा हूँ तो अपने दोनों काम हो जाते है भूक कानुबो है क्या ब्राह्मनों को भूक क्या होती है इस कानुबो है ही नहीं उससे पहले ही गिटक लेते है भूक क्या चीज़ है इसका तो अनुबो ही नहीं है सोचो एक घंटा यदि तीन बज़े भोजन मिले एक बज़े ना मिले कोई तो बारा बज़े ही बिलकुल तीन बज़े मिलने वाला है कितनी बेचे नहीं कितनी हल चल आठा जन्वरी के दिन कईयों का हाल बुरा होता है सुबह सुबह और बता भी नहीं सकते चुपके चुपके अंदर ही अंदर हाली दूद सॉलिड चाहिए भूक भूक की तड़प अनुभव नहीं है कम अनुभव है सब मिली रहा है सब कुछ है जब हटा दो तब पता चले सब कुछ है जो मिल रहा है हम तो ले रहे है हमारी कोई आ सकती नहीं है चुपचप जाते है जो मिल रहा है खाली है एक दिन नहीं है तो देखो फिर क्या होता है अगर नहीं रहने के बाद भी स्थिती वैसी ही है तो कहा जाएगा कि कोई आ सकती नहीं है एक दिन बिना नाश्ता के देखो मर नहीं जाओगे मरने की चिंतब होते है सबको जितना खाने से रखती बिमार पड़ता है ना खाने से कम पड़ता है जितने पेशेंट over rating के है under rating के इतने पेशेंट नहीं है दुनिया में कौन है जो भूख से आज की तारीक में मर रहा है बताऊ आज की तारीक में जिसको खाना नहीं मिला और मर गया बहुत कम और ऐसे कितने हैे जो ज़्यादा खाने से मर रहे है, ज़्यादा खाने से पर बिमारिया, मोटा पा, ओबेसिटी, हर कितनी प्रगार की बिमारिया, बहुत सारी बिमारिया, खाने से हो रही है, ना खाने से तो बिमारिया कम होती है, सुक्ष्म पॉइंट है और कॉंट्रवर्शियल पॉइंट है इसके लिए इसको यही रोपते है नहीं तो मिलने आ जाएंगे और फोन आ जाएंगे ऐसा क्यों कहा अगला इसे इमोशन्स भी इमोशन्स में ही अटेच्मेंट है अपने ही इमोशन्स जो पता है जो दुख देने वाले है और जिसने दुख दिया है वो विकार का भी इमोशन हो सकता है काम हो सकता है क्रोध हो सकता है लोब हो सकता है मोह हो सकता है आसकती हो सकता है अहंकार का कोई भी इमोशन्स हो सकता है विकारों से संबन दित इमोशन पर उन्तू छुड़ता नहीं है अगला E, F, F for F for Facilities, Facilities अरथा Science के सादन F, G, Games कौन से Games करने की हमको आदत है Games खेलते तो नहीं है, देखने की आदत है कईों को खेलने की है, खेलना तो अच्छा है हम कहेंगे खेलो, वो तो Physical Health के लिए अच्छा है वो तो अच्छा है, वो खेलो पर अंदू, जिससे हमको कोई लेना देना नहीं हम खाली Excite हो रहे हैं देखकर और उसमें ये भावना हो रही है की भारत जीत जाए और वो हार जाए क्या, पाकिस्तान विश्व में नहीं है क्या वो आत्माएं नहीं है क्या वो एक बाव की संतान नहीं है क्या भारती है बाव की संतान है ये कौन सा भाव है, विश्व कल्यान का भाव है कि वो हारे और हम जीते हार जीत बावा ने केवल माया की लिए कहा है व्यक्तियों के लिए नहीं कहा है कभी भी व्यक्तियों को समाओ परिस्तितियों का सामना करो सामना व्यक्तियों का नहीं करने को कहा है सामना करना अर्था तो उसको हराने का भाव है वहाँ पर हिंसा है जहाँ पर तो जो भी खेल हम खेल रहे हैं वो हिंसात मकना हो और खेल में टाइम वेस्ट टाइम वेस्ट कितना होता है और खेलने के बाद में उसकी चर्चा खेलने के बाद में रात में स्वपन और खेलने के और ये समय कुन सा है संगम यूप का समय क्या ये बुद्धी मानी है कि खेल देखने लग गए क्रिकेट मैच, फुटबॉल मैच, होकी मैच क्या आता है किस पे क्रोध, हिंसा वो तो होता है, कहा ना स्टेडीज हुई है, वाइलेंस पर खेल के दर्मियान ज़ादा वाइलेंस हुआ है संसार में और जिनको काम जैसे महा हिंसक विकार को जितना है, उन्हें हिंसा की सुक्षम ती सुक्षम परिभाशा को समझना होगा, जैन धर्म में 400 प्रकार की हिंसा बताईए जीव जन्तु तो है और और बहुत सरी प्रकारे सुक्षम सुक्षम हिंसा की प्रकारे जैन धर्म में कृषεν को नर्क में डाला है पदा है ना जैन धर्म में No मरने के बाद कहा गया है नर्क इतनी बड़ि हिंसा कराई उसका जो नेमिनाद चचेरा भाई बताया है, नेमिनाथ तिर्थंकरों में एक है, एक तिर्थंकर नेमिनाथ है, तो कृष्णा को भी छोड़ा नहीं है, जैन धर्मने कृष्णा को हिंसक बताया है, उधर डाला है, उसकी पूजा थोड़ी होती है, जी, एच, होम, होम सिकने, मेरा घर, मेरा भाई, मेरी बेन, मेरी माँ, मेरे घर का भोजन, मेरे घर का गार्डन, मेरी गाय, क्या, क्या, गाय, ये, एक अलग सा नशा होता है, ये जो है न, हमारे घर से आया है, ये बैग हमारे घर से आई है, हमारे घर में अभी भी भूले नहीं है, इधर है मदुबन में इतने सालों से, पर अपने घर की यादे अभी तक नहीं भूली, हमारे घर में ऐसा होता था, कौन सा घर? वो पुरानी दुनिया अभी तक नहीं छोड़ी किया कि अभी तक उसकी यादे है कौन सा हमारा घर? किसका घर? कैसा घर? Cut the bridges Drown the boat Throw the ladder जिस नाव में आये हो उधर से इधर, उस किनारे से इधर अब उस नाव को Drown the boat, उस boat को डुबो दो Cut the bridges, जिस पुल बाम कर इधर आये थे, उस ब्रिज को काट दो, और Throw the ladder, जिस लैडर से चड़ कर उपर पहुचे हो, जिस सीड़ी से अब उस सीड़ी को फेक दो हम मन के सीड़ी की बात कर रहे है, स्थूल सीड़ी की नहीं बात कर रहे है, मन के सीड़ी की Throw the ladder, drown the boat and Cut the bridges, यह तीन नियम है सन्यास के एक बार इधर आ गए, अब उधर क्या हो रहा है, उसकी चिंता नहीं उनका कल्यान कौन करेगा और तोड निभाना है, इसी चक्कर में, मोह में फसे है ब्रामण, भावना अच्छी है, परंतु मोह अभी यही कारण है इसी फे पाखंड भी जनम हो रहा है अंदर ही अंदर धोका है कहीं न कहीं अगला हाँ हाँ, इन्फोर्मेशन जे, जो योगी गंभीरता मेरा मन करता है ठीक है न, सुद्दविन होमवक है आपका अगले कल ओमशन दे